मंगलवार को nitish cabinet की बैठक की गई थी, जिस बैठक में 45 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। लेकिन उसमें एक और मुहर जो है वो राज्य कर्मियों को लेकर है, क्योंकि अब राज्य कर्मियों को 40 छुट्टियां दी जाएंगी। जी हां, आपको बता दें कि खुशखबरी राज्य कर्मियों के लिए है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में 2025 के छुट्टियों के कैलेंडर पर भी मुहर लगाई गई है। इस साल के मुकाबले 2025 में राज्य कर्मियों को 4 छुट्टियां ज्यादा मिलने वाली है। बिहार में साल 2025 में राज्य कर्मियों को 40 छुट्टियां मिलेंगी। nitish cabinet ने राज्य कर्मियों के लिए अगले वर्ष यानी 2025 की छुट्टियों का कैलेंडर मंजूर कर दिया है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगले साल गुरु गोविंद सिंह जन्म दिवस के लिए दो अलग अलग दिनों में जनवरी और दिसंबर में छुट्टी मिलेगी। 6 जनवरी और 27 दिसंबर को गुरु गोविंद सिंह जन्म दिवस पड़ेगा। 2025 में इस साल से 4 छुट्टियां ज़्यादा मिलने वाली है। कैबिनेट विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने मंगलवार को कहा है कि अगले वर्ष के लिए एनआई एक्ट के तहत 21 ऐच्छिक अवकाश के तहत 22 किन्हीं 3 का उपयोग किया जा सकेगा, जबकि कार्यपालक आदेश के तहत 16 छुट्टियां स्वीकृत की गई है। एनआई एक्ट के तहत 3 छुट्टियां रविवार को पड़ रही है, जबकि वार्षिक लेखाबंदी के लिए 1 अप्रैल मंगलवार को अवकाश घोषित किया जाएगा। बता दें कि साल 2024 में राज्य कर्मियों को 36 छुट्टियां मिली थी। इनमें से सामान्य अवकाश 15 दिनों का, जबकि सार्वजनिक अवकाश 17 दिनों का है। इसके अलावा ऐच्छिक अवकाशों की संख्या 20 है, जिनमें से कोई 3 छुट्टी ले सकते हैं। इसके साथ ही एक दिन की वार्षिक लेखाबंदी की छुट्टी भी शामिल है। गुरु गोविंद सिंह जन्म दिवस 6 जनवरी को, बसंत पंचमी 3 फरवरी को एक छुट्टी, संत रविदास जयंती 12 फरवरी को एक छुट्टी, शबे बारात 14 फरवरी को, महाशिवरात्रि 26 फरवरी को एक छुट्टी, सम्राट अशोक अष्टमी 5 अप्रैल को, महावीर जयंती 10 अप्रैल को, वीर कुंवर सिंह जयंती 23 अप्रैल को, जानकी नवमी 6 मई को, बुद्ध पूर्णिमा 12 मई, कबीर जयंती 11 जून, चेहल्लुम 15 अगस्त, हजरत मोहम्मद साहब जन्म दिवस 5 सितंबर, दुर्गा पूजा 29 सितंबर, चित्रगुप्त पूजा 23 अक्टूबर, गुरु गोविंद सिंह दिवस 27 दिसंबर, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, ये सार्वजनिक अवकाश है जो कि मिलता है। होली 14 व 15 मार्च, बिहार दिवस पे 22 मार्च, ईद 31 मार्च, रामनवमी 6 अप्रैल, भीमराव अंबेडकर जन्म दिवस 14 अप्रैल, गुड फ्राइडे 18 अप्रैल, मई दिवस 1 मई, ईद उल ज़ोहा 7 जून, मुहर्रम 6 जुलाई, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त, श्री कृष्ण जन्माष्टमी 16 अगस्त, दुर्गा पूजा 30 सितंबर व 1 अक्टूबर, महात्मा गांधी जयंती 2 अक्टूबर, दीपावली 22 अक्टूबर, छठ पूजा 27 व 28 अक्टूबर, क्रिसमस 25 दिसंबर, नव वर्ष 1 जनवरी, मकर संक्रांति 14 जनवरी, कर्पूरी ठाकुर जयंती 24 जनवरी, होलिका दहन 13 मार्च, रमजान का अंतिम जुमा 28 मार्च, ईद उल फितर 1 अप्रैल, ईद उल दोहा 8 जून, अनुग्रह नारायण सिन्हा जयंती 18 जून, मुहर्रम 7 जुलाई, अंतिम श्रावणी 4 अगस्त, रक्षाबंधन 9 अगस्त, हरतालिका तीज 26 अगस्त, अनंत चतुर्दशी 6 सितंबर, जीविका पुत्रिका व्रत 14 सितंबर, विश्वकर्मा पूजा 17 सितंबर, दुर्गा पूजा कलश स्थापना 22 सितंबर, दुर्गा पूजा 3 अक्टूबर, जयप्रकाश नारायण जयंती 11 अक्टूबर, श्री कृष्ण सिंह जयंती 21 अक्टूबर, छठ पूजा खरना 26 अक्टूबर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जयंती 3 दिसंबर और क्रिसमस ईव 24 दिसंबर। तो ऐसे में आपको बता दें कि जो अब छुट्टियां हैं वो बढ़ा दी गई हैं। इस साल से ज़्यादा छुट्टी जो है वो अगले साल मिलने वाली है। ऐसे में मुख्यमंत्री nitish kumar की बैठक में कल 45 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। ये हमने आपको छुट्टियों को लेकर बताया है कि अगले साल किस किस मुद्दों पे ज़्यादा छुट्टी मिलेगी और किस किस फेस्टिवल में ज़्यादा छुट्टी दी जा रही है। ऐसे में मुख्यमंत्री nitish kumar ने मंगलवार को कैबिनेट की बैठक की थी और कई अहम मुद्दों पर मुहर लगाए गए हैं, जिसके बाद से जो मुहर है वो कई सारी चीज़ों पर लगाई गई हैं। जैसे कि आपको बता दें कि पटना के भीटा में 300 बेड का एक नया अस्पताल बनेगा। चौथी क्रिस रोड मैप के लिए 6212 करोड़ रुपए की मंजूरी मिली है। खगड़िया न्यायालय में 32 करोड़ की लागत से नया भवन बनाया जाएगा। पूर्णिया न्यायालय में भी 34 करोड़ की लागत से एक नया भवन बनेगा। कटिहार में न्यायालय में एक नया भवन बनेगा। वैशाली न्यायालय में एक एक भवन बनेगा। ललित नारायण मिश्रा में आर्थिक विज्ञान संस्थान का सेवा शर्त नियमावली को मंजूरी दी गई है। 2025 में बिहार सरकार के कार्यालय में नियोगिता बल एक्ट के तहत अवकाश की घोषणा को मंजूरी दी है। बिहार सिविल सेवा न्याय पर शाखा प्रशिक्षण विभाग नियमावली 2024 को मंजूरी मिली है। राकेश कुमार मुख्य अभियंता पटना भवन निर्माण विभाग को 2 साल का एक्सटेंशन दिया गया है। निगरानी विभाग में सीबीआई से सेवा प्राप्त पुलिस अधीक्षक को संविदा के आधार पर रखने को मंजूरी दी गई है। छपरा न्यायालय में भी 44 करोड़ की लागत से नया भवन बनेगा। बिहार विधानसभा के सदस्य, बिहार विधान परिषद के सदस्य पूर्व सदस्य को चिकित्सा से अधिक सहायता मिलेगी। मुख्यमंत्री वाहन चालक कल्याण योजना 24 को मंजूरी दी गई है। सिवान का चचुआ और जगदीशपुर को नगर पंचायत में शामिल कर लिया गया है। इसके साथ ही नालंदा में एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी महिला का आयोजन होगा। मुजफ्फरपुर के SKMCH में एक तरफ 12 करोड़ की लागत से नया केयर यूनिट बनेगा। संजय कुमार सिंह मुख्य अभियंता को 1 साल के लिए संविदा के आधार पर नियोजन दिया गया है। सुपौल मधेपुरा मुजफ्फरपुर में अल्पसंख्यक विभाग का आवासीय विद्यालय बनेगा।
बिहार के जिलों के राजपत्रित कर्मचारियों को प्रत्येक वित्तीय वर्ष में एक माह का अतिरिक्त वेतन मिलेगा। भवन निर्माण विभाग के अंतर्गत बापू टावर के समिति के गठन को मंजूरी दी गई है। इसके साथ ही औद्योगिक क्षेत्र में PNG और CNG उद्योग करने वाले औद्योगिक इकाइयों को बड़ी राहत दी गई है और वैट दर 20% से घटाकर 5% कर दिया गया है। तो ऐसे में ये तमाम मुद्दे जो है मुख्यमंत्री nitish kumar के कैबिनेट के बैठक में इन तमाम एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। लेकिन छुट्टियों के लिए कर्मचारियों के लिए खुशी की बात है, क्योंकि अगले साल उन्हें इस साल से ज़्यादा छुट्टी दी जाएगी। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे NBC 24 पर।